आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी princess cut kurti pleated design में कैसे बनाई जाती है। तो सारी डिटेल्स कवर करने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, RR Fashion Point पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और हमारा फैब्रिक कलेक्शन परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें। kurti की कटिंग के लिए मैंने ये ढाई मीटर सांगानेरी कॉटन फैब्रिक यूज़ किया है। अब इसकी कटिंग के लिए पहले इस तरीके से कपड़े को चौड़ाई में फ़ोल्ड करें। अब इसे हम दोबारा से चौड़ाई में फ़ोल्ड करेंगे। दो बार फोल्ड करने के बाद अब हम इसमें से पहले kurti की लंबाई के हिसाब से कपड़ा निकालेंगे। kurti की यहाँ तैयार लंबाई मुझे 44 इंच चाहिए, तो उसमें हम दो इंच ऐड करेंगे। 46 इंच पे मैंने ये निशान लगाया है। यहाँ तक कपड़ा कट करके और अलग करेंगे। ये एक पैनल की लंबाई है। अब सेम साइज़ का हम दूसरा पैनल कट करेंगे। फ्रंट वाला पैनल हमें बैक पैनल से करीब एक इंच लंबा लेना है। इसमें थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा है तो वो मैं बाद में कट कर लूँगी। अब देखिए कटिंग कैसे करनी है। सबसे पहले जो बैक पैनल है उसको हमें साइज़ के हिसाब से फोल्ड करना है। साइज़ के हिसाब से कैसे, जैसे हिप मेज़रमेंट है, जो भी फुल हिप मेज़रमेंट है उसका चौथा भाग करें और उसमें दो इंच एक्स्ट्रा ले लें। यहाँ 42 हिप मेज़रमेंट है तो साढ़े बारह इंच तक मैंने फोल्ड किया है और साइड से कपड़ा हटा दिया है। अब देखिए जो फ्रंट पैनल है उसमें हमें प्लेट्स लगानी है, तो उसमें हमें साढ़े बारह इंच में करीब चार से पाँच इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये मैंने सोलह इंच तक फोल्ड किया है। अब साइड से यहाँ से भी कपड़ा हटा दें। देखिए ये है हमारा बैक पैनल जो मैंने फोल्ड करके साढ़े बारह इंच चौड़ा कट किया है। ये है हमारा फ्रंट पैनल जो फोल्ड करने के बाद मैंने करीब साढ़े सत्रह इंच तक इसे कट किया है। अब देखिए जो मैंने एक्स्ट्रा कट किया है उसको हमें इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। अब हम साइज़ के हिसाब से पहले kurti को कट करेंगे। देखिए यहाँ पर फुल शोल्डर लाइन मैंने ली है साढ़े सात इंच, आधा इंच हमें ड्रॉप करना है और फिर से साढ़े सात इंच आर्म होल लेंथ लेनी है। जैसे हम हमेशा kurti में कट करते हैं वैसे ही सेम साइज़ का यहाँ पर हमें कट करना है। फुल बस्ट लाइन है थर्टी एट, उसका चौथा भाग करके निशान लगाया है और सिलाई का ऐड किया है। अब हम इस तरीके से आर्म राउंड का शेप देंगे। शोल्डर से करीब पंद्रह इंच नीचे आएगी वेस्ट लाइन और 22 इंच नीचे आएगी हिप लाइन। कमर की साइज़ है 34, उसका चौथा बा करके मैंने निशान लगाया है, उसमें भी सिलाई का हमें ऐड करना है और इस तरीके से दोनों निशानों को मिला लें। हिप लाइन है 42, उसका चौथा बा करके उसमें भी सिलाई का ऐड करें और इस तरीके से kurti का शेप दे दें। आगे की तरफ हम स्लिट के लिए बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे। यहाँ गले की चौड़ाई तीन इंच रहेगी और जो आधा इंच ड्रॉप किया है इसको शोल्डर स्लोप में मिला लें और इसकी कटिंग कर लें। अब देखिए हम पहले बैक नेक कट करेंगे। गले की चौड़ाई तीन इंच रहेगी, गले की लंबाई दो इंच रहेगी। दोनों निशानों को मिलाकर राउंड नेक यहाँ पर कट कर लें। अब बैक पैनल को हटा दें। अब फ्रंट पैनल में जो हमें पैटर्न तैयार करना है उसके हिसाब से कैसे निशान लगाना है वो ज़रा ध्यान से देखिएगा। अब देखिए जो हमने एक्स्ट्रा फोल्ड किया हुआ है वहाँ तक पहले निशान लगा दें। ये चार से साढ़े चार इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। अब प्रिंसेस कट करने के लिए जितना भी आर्म होल लेंथ हमने लिया है उसके बिल्कुल बीच में एक निशान लगाएं। लंबाई में हमें करीब दस इंच पे निशान लगाना है। शोल्डर से नीचे की तरफ दस इंच पे निशान लगाएं और यहाँ से साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है। अब इन दोनों निशानों को इस तरीके से स्लांटिंग लाइन से मिला लें। अब इस पॉइंट को हम कमर तक बिल्कुल सीधा ले लेंगे। अब कमर से लेके बिल्कुल आगे तक हमें ए शेप में ये निशान लगाना है। अब यहाँ पर जो पॉइंट बन रही है इसे हल्का सा गोलाई वाला शेप दे दें और इस तरीके से प्रिंसेस कट का निशान लगाएं। अब देखिए शोल्डर लाइन से कमर तक हमें इस निशान को इस तरीके से सीधा ले लेना है आगे की तरफ। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने प्लेट्स के लिए एक्स्ट्रा लिया है, वो नीचे रहेगा और ऊपर की तरफ हम Placket बनाएंगे तो दो इंच एक्स्ट्रा रख के और बाकी कपड़ा कट कर लें। इस तरीके से यहाँ पर ये प्लेट्स बनेगी और ये प्रिंसेस कट में पैटर्न तैयार होगा। अब इसकी स्टिचिंग भी बहुत ही आसान है। सारे स्टेप्स कवर करने के लिए बिना स्किप किए वीडियो में एंड तक बने रहें। अब देखिए यहाँ पर हम फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। तीन इंच गले की चौड़ाई रहेगी और करीब छः इंच मैंने इसमें लंबाई ली है। आपको अपनी साइज़ के हिसाब से नेक कट करना है। दोनों निशानों को मिलाकर यहाँ पर राउंड नेक का शेप देके और इसकी कटिंग कर लें।
अब kurti की पूरी कटिंग हो चुकी है। बाकी बचे हुए कपड़े में से हमें थ्री फोर्थ स्लीव्स निकालनी है। साइज़ के हिसाब से इसे इस तरीके से फोल्ड करके और थ्री फोर्थ स्लीव्स निकालें। अब देखिए स्टिचिंग कैसे करनी है। यहाँ पर मैं लूप्स लगाऊंगी। तो जो कपड़ा हमने एक्स्ट्रा लिया है, देखिए वहाँ पर निशान लगा हुआ है, वहाँ पर हमें इस तरीके से इस कपड़े को मैंने सीधा रखा है, सीधे साइड में हमें इस तरीके से लूप्स लगाने हैं। बटन की साइज़ के हिसाब से पूरे में लूप्स लगा दें। इस तरीके से लूप्स लगाने के बाद जो कपड़ा है उसको इससे कवर कर लें और यहाँ सिलाई लगा दें। अब इसको पूरा पीछे की तरफ घुमाकर और एक बार सिलाई लगाएंगे और इस तरीके से लूप्स को हम तैयार कर लेंगे। अब इसके जो सामने वाला साइड है वहाँ पर भी हमने Placket के लिए एक्स्ट्रा छोड़ रखा है। देखिए जो बीच का निशान है वहाँ तक हमें इस तरीके से फोल्ड करके और इस Placket को तैयार करना है। इन दोनों को इस तरीके से ओवरलैप कर लें और एक बार यहाँ पर सिलाई लगाकर दोनों को आपस में जोड़ दें। देखिए आप किसी भी साइज़ के लिए ये पैटर्न बनाएं तो हमें पहले साइज़ के हिसाब से कटिंग करनी है। अब देखिए इसका जो नीचे वाला पैनल है उस पर हम गैदर्स बनाएंगे। आप यहाँ प्लेट्स भी बना सकते हैं। गैदर्स बनाने के बाद अब हम इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे। दोनों को आमने सामने रखें और यहाँ से सिलाई लगाकर दोनों को जोड़ दें। अब देखिए जो Princess Line है वहाँ पर हमें पाइपिंग लगानी है। पाइपिंग के लिए मैंने ये उरे पट्टी ली है। अब पूरे शेप पर इस तरीके से एंड तक ये उरे पट्टी लगा दें। अब हम इसको दो बार फोल्ड करके और यहाँ पर पाइपिंग बनाएंगे। यहाँ किनारी पर सिलाई करें और पूरे में पाइपिंग बना दें। पाइपिंग तैयार होने के बाद अब इसका जो साइड वाला पैनल है उसको जोड़ना है। देखिए इसके ऊपर इस तरीके से रखें, करीब आधा इंच कपड़ा अंदर की तरफ दबाएं और यहाँ पर फिर से सिलाई करके और इन दोनों को आपस में जोड़ दें।
अब देखिए साइड का पैनल मैंने जोड़ दिया है। अब इसके सामने वाली साइड भी हम पहले पाइपिंग लगाएंगे और साइड पैनल जोड़ेंगे। इस तरीके से फ्रंट पैनल का पैटर्न तैयार हो चुका है। अब हम फ्रंट का राउंड नेक तैयार करेंगे। ये मैंने सेम साइज़ की पट्टी ली है। अब इसके ऊपर रखकर और यहाँ राउंड नेक को अंदर की तरफ से सिलाई लगा दें। सिलाई लगाने के बाद छोटे कट लगाने हैं और इस पट्टी को पूरा पीछे की तरफ घुमा देना है। आप यहाँ नेक पर सिलाई भी लगा सकते हैं और इस पट्टी पर तुरपाई भी कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से पूरा राउंड नेक हमें तैयार करना है। बैक का जो नेक है वो भी हम इस तरीके से सेम साइज़ की पट्टी से तैयार करेंगे। अब देखिए प्रिंसेस कट kurti में हमें एक बार फ्रंट और बैक को फिर से मैच करना होता है। दोनों को फोल्ड करके इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर चढ़ाकर अच्छे से बिछाएं। अब यहाँ पर देखिए आर्म राउंड पर करीब आधे इंच का डिफरेंस आ रहा है, तो हमें जो डिफरेंस है वो कट कर देना है, क्योंकि जब हमने Princess Line को जोड़ा तो वो आर्म राउंड थोड़ा ऊपर आ गया, इसलिए हमने फिर से कट किया है। अब हम फ्रंट में इस तरीके से एक इंच अंदर की तरफ फ्रंट कटिंग कर लेंगे। लंबाई में भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हटा दें। अब दोनों पैनल्स के नेक तैयार हैं। दोनों पैनल्स को आमने सामने रखें और शोल्डर लाइन से दोनों को आपस में जोड़ दें। देखिए बैक पैनल वाली जो पट्टी हमने लगाई है उसको आगे की तरफ पूरा इस तरीके से घुमाकर और यहाँ से सिलाई लगाकर शोल्डर लाइन को जोड़ दें। शोल्डर लाइन जोड़ने के बाद अब हमें स्लीव्स लगानी है। स्लीव्स पर भी मैंने इस तरीके से पाइपिंग लगाई है। पूरे आर्म राउंड पर इस तरीके से गोलाई में दोनों तरफ स्लीव्स लगा दें। स्लीव्स लगाने के बाद अब हमें साइड्स बंद करने हैं। देखिए कोई भी Pleated Kurti आप तैयार करते हैं तो जो साइज़ के हिसाब से हम निशान लगाते हैं वो बैक पैनल में लगाएं, तो आपके kurti की जो फिटिंग है वो एकदम परफेक्ट बैठेगी, क्योंकि फ्रंट में हमने प्लेट्स बनाई है। हिप लाइन तक kurti को बंद करने के बाद हमें साइड स्लिट्स बनानी है, जैसे हम स्ट्रेट kurti में बनाते हैं। इस तरीके से दो बार फोल्ड करके और यहाँ पर सिलाई लगाएं और स्लिट्स तैयार करें। साइड स्लिट बनाने के बाद नीचे से भी kurti को फोल्ड कर देना है। ये kurti हमारी तैयार हो चुकी है। लूप्स के सामने हम बटन्स लगा देंगे। ये कुर्ता डिज़ाइन आप अफगानी सलवार या स्ट्रेट पैंट के साथ ट्राई कर सकते हैं। आपको मेरा ये कुर्ता डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching this video.